112 के वाहनों की लोकेशन कहाँ पर रहनी चाहिए, किस तरह से उनका रिस्पांस टाइम होना चाहिए, उस पर प्रतिनियुक्त सभी कर्मियों की ट्रेनिंग भी दी गई है और लगातार सॉफ्टवेयर के माध्यम से उनकी ट्रैकिंग भी की जाती थी, जिसके फलस्वरूप औसत रिस्पांस टाइम में भी कमी आई है और आम जनता को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कम से कम समय में हम लोग सुविधा दे रहे हैं। 4,50,000 को सुविधा प्रदान की है। एक महीने में जो कॉल दर्ज की गई थी उनकी संख्या थी 26,114 और उसमें से 842 पर हमने डेली इवेंट क्रिएट किया, अर्थात उस पर हमने कार्रवाई की 842, और 51 मिनट हमको समय लगा था औसत। फिर उसके बाद धीरे धीरे हम लोगों ने इसमें सुधार किया, वाहनों की लोकेशन और किस तरह से उसको डिप्लॉय करना, उसके पैटर्न को चेंज किया।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NBC 24, मैं हूं पटना से अजय कुमार। आपको बता दें कि डायल 112 यानी कि ERS emergency vehicle system जो है रिस्पांस टीम अब अपार सफलता प्राप्त कर रही है, जिसको लेकर के आज ADG Gangwar ने प्रेस वार्ता किया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि जो डायल 112 का रिस्पांस टीम जो टाइमिंग था पहले 30 मिनट था और अब घट करके 20 मिनट हो चुका है, जिसको लेकर के उन्होंने प्रेस वार्ता के दौरान सारी बातों को मीडिया के सामने साझा किया है। और जो दूसरा फेज है डायल 112 उसके बारे में भी जानकारियां दी हैं। बता दें कि पहले शहरों में डायल 112 पूरी तरीके से काम कर रही थी और अब गांव, कस्बों और बाजारों में भी डायल 112 के फेज 2 को दूसरा जो फेज है उसे तैयार किया जा रहा है, जिसके लिए व्हीकल भी खरीदा जा रहा है। और इस पर क्या विशेष जानकारी दे रहे हैं ADG Jitendra Singh Gangwar, जरा देखें।
के बारे में आपको बता दें, 6 जुलाई 2022 को डायल 112 सेवा का प्रारंभ हुआ, जिसको कि माननीय मुख्यमंत्री बिहार के द्वारा इसका लोकार्पण किया गया। उसके बाद से लेकर अभी तक कुल 4,50,000 लोगों को इसके माध्यम से सहायता प्रदान की जा चुकी है। लगातार 112 के वाहनों की लोकेशन कहाँ पर रहनी चाहिए, किस तरह से उनका रिस्पांस टाइम होना चाहिए, उस पर प्रतिनियुक्त सभी कर्मियों की ट्रेनिंग भी दी गई है और लगातार सॉफ्टवेयर के माध्यम से उनकी ट्रैकिंग भी की जाती थी, जिसके फलस्वरूप औसत रिस्पांस टाइम में भी कमी आई है और आम जनता को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कम से कम समय में हम लोग सुविधा दे रहे हैं। 4,50,000 को सुविधा प्रदान की है। दिसंबर 2022 में जब पूरी व्यवस्था एक तरह से स्थायी हुई और उसमें जब हम लोगों ने मेजरमेंट किया तो पता चला कि हमारा एक माह में औसत रिस्पांस टाइम था 51 मिनट का, दिसंबर 22 में।
एक महीने में जो कॉल दर्ज की गई थी उनकी संख्या थी 26,114 और उसमें से 842 पर हमने डेली इवेंट क्रिएट किया, अर्थात उस पर हमने कार्रवाई की 842, और 51 मिनट हमको समय लगा था औसत। फिर उसके बाद धीरे धीरे हम लोगों ने इसमें सुधार किया, वाहनों की लोकेशन और किस तरह से उसको डिप्लॉय करना, उसके पैटर्न को चेंज किया। तो उसके बाद जुलाई 2023 में ये घट करके हो गया है 21 मिनट 49 सेकंड, और इसमें जो एक माह के एक दिन में जो हमारी पंजीकृत कॉल थी वो 3,558 हो गई और कुल पंजीकृत कॉल एक महीने में हो गई है 1,10,324, यानी कि जुलाई में 3,558 लोगों को एक दिन में औसतन हम लोगों ने इससे मदद पहुंचाई और समय था 21 मिनट। उसके बाद अगस्त सितंबर दोनों महीनों में भी हम लोगों ने लगातार इसको रिस्पांस को सुधारा और अक्टूबर 2023 का आंकड़ा मेरे पास में है। ये रिस्पांस टाइम अब 20 मिनट से भी कम 19 मिनट 1 सेकंड पर हो गया। इसमें पूरे अक्टूबर महीने में 1,03,526 कॉल आई, जिसमें से 3,339 3339 कॉल को हमने मदद पहुंचाई, इवेंट दर्ज की और ये रिस्पांस टाइम अब 20 मिनट से भी कम आ गया। तो मुझे लगता है ये बहुत बड़ी उपलब्धि है और मीडिया के माध्यम से आम जनता से भी अनुरोध है कि dial 112 सेवा आपातकालीन परिस्थितियों के लिए आम जनता की सुविधा, आम नागरिकों की सुविधा, खासकर महिलाओं और वृद्धजनों की सुरक्षा और सुलभ उनको सहयोग के लिए चालू की गई है। इसमें पुलिस के अलावा बाकी सेवाएं जैसे आगजनी के लिए या मेडिकल के लिए उसको भी एकीकृत किया गया है एक हद तक। फेज़ 2 में इसको कंप्लीट इंटीग्रेट कर दिया जाएगा। इस प्रकार से अब हम कह सकते हैं कि औसतन 20 मिनट से कम समय में पुलिस का रिस्पांस हो रहा है और अधिक से अधिक मामले इसमें जनता रजिस्टर कर रही है।
जाहिर सी बात है कि एडीजी ने साफ तौर से कहा है कि शहरों में इसकी सफलता को लेकर के काफी चर्चे थे, जिसको लेकर के अब गांव में भी अब इसको तैयार किया जा रहा है। अब गांव कस्बों में भी इमरजेंसी व्हीकल को तैयार किया जा रहा है, जिसको लेकर के आज प्रेस वार्ता के दौरान सारी बातें एडीजी ने साझा की है। तो हम ऐसे ही छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए आप देखते रहे NBC 24।